हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। आपके अपने YouTube channel JK jobs info में एक बार फिर से स्वागत है। गाइस, आज के लिए आज की वीडियो में आपके लिए मैं कोई जॉब्स के रिलेटेड नोटिफिकेशन नहीं लाया हूं, बल्कि जैसा कि आप सब जानते हो कुछ दिन पहले यानी कि टेंथ ऑफ नवंबर 2020 को पंचायत account assistant का एग्ज़ाम होता है और बहुत सारे वीडियोस और पिक्चर्स हमारे सामने आती हैं अलग अलग एग्ज़ामिनेशन सेंटर की, और जहाँ पे आप देखते हो किस तरह की लापरवाही होती है। वहाँ पे किसी के पास मोबाइल फ़ोन है तो कहीं पे पेपर जो है टाइम से पहले दे दिया जाता है। ये सब चीज़ें आप लोगों ने खुद देखी है। और कहीं कहीं की वीडियोस और इमेजेस अभी तक तो मुझे लगता है अलग अलग जहाँ की भी इमेजेस हमारे पास आई है वो तो हमने देखा, लेकिन अलग अलग जगहों से कैंडिडेट्स के जो हमें देखने को मिलते हैं, फीडबैक देखने को मिलता है। कुछ कुछ जगहों पे तो का वीडियोस हमारे पास नहीं आई, लेकिन वहाँ के जब हम सुनते हैं डिटेल्स तो बिल्कुल शौक हो जाते हैं कि इस तरह के एग्ज़ामिनेशन सेंटर पे ये ये चीज़ें होती हैं। तो एक अभी जो मेरे पास एक लेटर है, ये रामबन के एक मिस्टर समीर अहमद हैं, इन्होंने LG साहब को लेटर लिखा है और इसमें आंसर उनसे पूछा है कि हमें एडमिनिस्ट्रेशन से आंसर चाहिए कि जो इनका एग्ज़ामिनेशन सेंटर है उखराल रामबन के अंदर, वहाँ पे इनके साथ जो कुछ हुआ इन्होंने इस लेटर में मेंशन किया है और LG साहब को ये लेटर लिखा है। और इसके साथ साथ ये लेटर इन्होंने LG साहब के साथ साथ इन्होंने ये लेटर जो है national president international human right council को कापी इसकी भेजी है। उसके बाद UT president international human right council और डिप्टी कमिश्नर रामबन और उसके साथ साथ J and K UT president Bharatiya Janata party को ये लेटर्स इन्होंने भेजे हैं। तो चलिए देखते हैं लेटर में इन्होंने क्या मेंशन किया, इनके साथ क्या घटना हुई है वहाँ पे, ये सब पूरा हम इसमें दिखाएंगे आपको। तो गाइज़ अगर आपको वीडियो क्लियर नहीं दिख रहा होगा तो इसको रेजोल्यूशन आप बढ़ा सकते हैं, ठीक है गाइज़। लेटर में ये लिखते हैं गवर्नर साहब को कि I would like to bring to your notice that a great inconvenience is being made to the aspiring candidate on purview of JKSSB and their unfair and unjust exam practices. इनने उस चीज़ को मेंशन किया है जो कि हम सब ने देखा है, ठीक है। ये लिखते हैं कि आई समीर अहमद, यहाँ पे इन्होंने लिखा है अपने बारे में कि ये समीर अहमद हैं कोई, ये उखराल रामबन से हैं और जहाँ पे इनका एग्जामिनेशन सेंटर था वहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है कि 45 मिनट्स पहले ही क्वेश्चन पेपर्स को खोल दिया जाता है और वो भी एक सेपरेट रूम में, इन्होंने प्रॉपर मेंशन किया है। देखिए यहाँ पे time in a separate room in our absence, in in candidates की एब्सेंस में, ठीक है। और इन्होंने कहा है कि as you may know that clear instruction दी गई है jkssb के द्वारा कि एग्जामिनेशन सेंटर पे कोई भी मोबाइल फ़ोन या कोई इस तरह की माल प्रैक्टिस अलाउड नहीं की जाती है, ठीक है।
यहाँ पे इन्होंने लिखा है कि there was complete chaos at the center and almost all student decided not to go forward with the said exam. और जब भी इस तरह की प्रैक्टिस हुई और कैंडिडेट्स ने डिसाइड किया कि अब हम एग्ज़ाम नहीं देंगे, लेकिन क्या होता है इसी दौरान I try to confront the official. इन्होंने ये जो कैंडिडेट है इन्होंने वहाँ के ऑफिशियल एग्ज़ाम सेंटर के जो ऑफिशियल्स थे उनसे बात की और क्या हुआ, they later on got nervous and called ADC Ramban. और बाद में वो कैन वो जो वहाँ के वहाँ पे एडीसी रामबन को भी वहाँ पे बात की जाती है। On taking to ADC Ramban I was forced to take up the exam. और इनको यहाँ पे आप मेंशन देख सकते हो क्या हुआ है, I was forced to take up the exam. और इनको यहाँ पे फोर्स किया जाता है कि आप एग्ज़ाम दीजिए। And later on we had no choice. और इसके बाद इनके पास कोई चॉइस नहीं बचती है और एग्ज़ाम में इनको अपीयर होना पड़ता है। तो गाइज इनने प्रॉपर यहाँ पे मेंशन किया हुआ है समीर अहमद जी ने, यहाँ पे आप देख पा रहे हो। Now I requested you to kindly look into the said matter and take necessary action so that and future recruitment do not fall prey to such malpractice. इन्होंने कहा है जी एल जी मनोज सिन्हा जी को खुद कि आप इस चीज़ को कंसंट्रेशन में लीजिए और इसके ऊपर नेसेसरी स्टेप उठाइए। ये हैं समीर अहमद बनिहाल डिस्ट्रिक्ट रामबन से, इनका मोबाइल नंबर भी आप देख सकते हो यहाँ पे दिया हुआ है। साथ में इनकी ईमेल आईडी है Ahmad Sameer five zero one at the rate Gmail dot com. और साथ में यहाँ पे इन्होंने ये कॉपी जो है J K U T president Bharatiya Janata party, national president international human right council, union territory president international human right council और डिप्टी कमिश्नर रामबन को कॉपी यहाँ से भेजी है और साथ साथ में एलजी साहब को ये कॉपी गई है। ठीक है गाइस, तो अपनी आप कमेंट बिल्कुल मुझे कमेंट बॉक्स में अपना अपने व्यू पॉइंट कमेंट्स करना कि अब क्या होगा। अब देखते हैं एलजी साहब क्या डिसाइड करते हैं और क्या रिजल्ट आता है। इसके बाद मैं आपको इंटरनेशनल ह्यूमन राइट काउंसिल का भी एक लेटर आपको दिखाता हूँ। तो गाइस आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हो ये लेटर जो है इंटरनेशनल ह्यूमन राइट काउंसिल की तरफ से लिखा गया है Jammu J K S S B chairman के लिए। ठीक है, यहाँ पे आप डेट देख सकते हो 12 नवंबर 2020 का ये लेटर है। ठीक है गाइस, और देखिए यहाँ पे इन्होंने सब्जेक्ट में क्या मेंशन किया है। इन्होंने लिखा है subject malpractices in examination centre of panchayat account assistant. यहाँ पे इन्होंने पूछा है कि through the medium of this letter I want to bring it it in your notice that videos and picture are circulating on social media showing the malpractices in examination center of panchayat account assistant exam. This is creating uh, apprehension in the minds of candidates on the transparency of institution in our UT. ठीक है, बिल्कुल अभी कैंडिडेट के माइंड में ट्रांसपेरेंसी को लेके एक उनके माइंड में एक बड़ा ही एप्रीहेंशन है। ठीक है, unnecessary mental stress among candidate in particular and unemployed youth in general. बिल्कुल ये तो बात सही है, ऑब्वियस सी बात है, जब इस तरह की वीडियोस और फोटोज़ आएंगी माइंड सेटअप तो कैंडिडेट्स का तो बिल्कुल होगा ही होगा।
फिर आगे लिखते हैं kindly take the needful steps and clear the issue as soon as possible at your disposal. और ये हैं इंचार्ज नॉर्थ इंडिया के इंटरनेशनल ह्यूमन राइट काउंसिल के तरफ से लेटर jkssb को लिया लिखा गया है। और ये कॉपीज़ जो है principal secretary honourable LG J and K को भेजी गई है और इसके साथ साथ इंडियन हेडक्वार्टर जो मुंबई में इनका इंटरनेशनल ह्यूमन राइट काउंसिल का ऑफिस है वहाँ पे भी लेटर गया है। तो गाइस अपनी राय बिल्कुल देना कि क्या आप एलजी साहब अब क्या डिसाइड देंगे, जो भी डिसीजन आएगा तो मैं आप तक ज़रूर पहुंचाऊंगा। लेकिन jkssb को ये एश्योर करना चाहिए कि इस तरह की नहीं होनी चाहिए और ऑफिशियल जो ड्यूटी पे लगाए जाएँ बिल्कुल उनको उनको कंसंट्रेशन में रखना चाहिए। और जो भी होगा अपडेट तो मैं आप तक ज़रूर पहुंचाऊंगा। ठीक है गाइज़, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप अपने कमेंट्स ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में डालना।